तेज कबर्ट 24 में इस वक्त रीवा सहर से बड़ी खबर है यहां रीवा शहर में कोरोना करफ्यू के बीच आज एक बार फिर गोली चलने की घटना सामने आई है यहां बाइक सवारों ने एक युवक पर कटे से फायर करते हुए उसे बूरी तरह से जखमी कर दिया है बाइक सवारों के बंदूग से निकली दो गोलियां युवक के हाथ और पैर में धसी हैं गायल को उपचार के लिए सुपर इस्पेसिलिटी अस्पताल में दाखिल करा दिया गया है वही घटना की बज़ाए पारिवारिक विवाद बताया जा रहा है फिलाल पुलिस ने गाय राम किटवडिया मडी निवासी उमे समिस्रा नाम के युवक पर बाइक सवार बदमासों ने कट्टे से फायर कर दिया घटना के दोरान बदमासों के बंदूग से निकली गोली युवक के हाथ और पैर में लगी है फिलाल गायल को उपचार के लिए अस्पताल में दाखि करा दिया गया है जहां घायल की हालत अब खत्रे से बाहर बताई जा रही है मामले में घायल ने बड़े भाई के साले पर गोली मारने का आरोप लगाया है जिसकी पहचान रानी गंज निवासी रिशब दुवेदी वा राहुल दुवेदी के रूब में गी गई है पिलाल इसने घायल के दिये हुए बयान के आधार पर आरोपियों की तलाज शुरू कर दी है हम अपने घर के बाहर बुलेरो गाडी में बैठे हुए थे हमारा एक मित्र आया हुआ तो उससे बाते कर रहे थे इतने में तीन लड़के आये हैं विवाद हमारे छोटे भाई गणेस म बेतन दिलवाया थाने में उसी चिड़ बस वो लोगायत मा घर के बाहर बैठे हैं यह तो वहीं पर गोली चलायके चले गए हैं एक कर इसा दुवेदी नाम है एक कर आहू दुवेदी एक और लड़का था उसको नहीं पहचानते यह रानी गंज गोंभर के रहने वाले यह है उमेश मिस्त्रा सना जग्रीद फ्राज मिस्त्रा उम्र 24 वर निवासी मढ़ी ठाना चुराटा जीला रीवा का रहने वाला है यह आद गिनांग 35-21 के सोड़ा 30 वजे ग्राम मढ़ी हर्याजी के घर के सान्वे रोड में और रोपी रिसब दुवेदी राहुल दुवेद जगड़ा रहा और चोटा भाई के सार गोली मारा इसको उवेद के गोली मार के हत्या करने की नियत से गोली मारा जो बाएं हाथ के गदोरी से लगकर ऊपर निकली है पाएं जागे में जाके लगी